हेलो अवरीवान, वेलकम टू फार्मरुक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरुक्स की यूट्यूब एजुकेसने चैनल में आपका स्वागत है आज की उड़ी लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे पायरोक्सी के हम टाबलेट्स के बारे में तो हम सिखेंगे ये मेडिसन के बेजिक उसके बारे में साधर जानेंगे उसका डेली डोस क्या होता है उनकी यूज क्या होते है डोस, साइड एफेक, वार्निंग और कॉंटर इंडिकेशन को एक साल तक वो भी अफ़र्डिबल प्राइज में फार्मरोक्स के अब पर सरल बासा में तो भी डाउनलोड करें आप फार्मरोक्स की जो एंडर्ड एप्लिकेशन है गुगल प्ले स्ट हम नॉन स्टेरोडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रक्स कहते हैं और स्वाट पे उसको हम NSAIDS के तौर पे जानते हैं तो ये मेडिकेशन के पास टूटल तीन प्रापर्टी से तो पायरोक्सिकेम के पास एक एनलजेसिक प्रापर्टी है कि जो दर्द निवारक के तौर पे काम क करता है दूसरा उसके पास एंटी इंफ्लेमेटरी प्रापर्टी है कि जिससे वो हमारे बॉडी के अंदर आई सुजन को कम करता है और तिसरी प्रापर्टी है एंटी पायरेटिक कि जिससे वो फीवर मलब कि जो बुखार होता है उसको कम करता है और ये मेडिकेशन कैसे का करेगी तो जो प्रोस्टाग्लांडिन का जो सिंथेस होता है हमारे बॉड़ी के अंदर तो उसकी एक्टिविटी को इन्हीबिट करके ये मेडिकेशन अपना काम कर दिए तो यहाँ पे उसकी मेकिनिजम आप समझो तो फार्मकोलोजिकली हम देखे तो ये एक नॉन सिलेक्ट ये कॉक्स वन एन्जैम है और ये कॉक्स टू एन्जैम है तो जो अराचिडोनिक एसिड जो प्रोड्डिस होता है वो आगे जाके कॉक्स जो एन्जैम से उसको यूटिलाईस करके प्रोस्टाग्लांडिन बनाता है कि यह आप आप देखो ये प्रोस्टाग्लांडिन का सि इंजरी होई है या फिर कोई बाग आपका डैमेज हुआ है या फिर किसी सरजरी के बाद किसी ओपरेशन के बाद आपको किसी जगह पे इंजरी या फिर डैमेज हो तो वहाँ पे ये प्रोस्टागलंडिन्स रिलीज होगे और प्रोस्टागलंडिन्स जब रिलीज होता है त जब आपको दर्द भी हो और सुजन भी हो तो बुखार जो हो आता है तो ये तीन condition produce हो जाती है कि जब ये प्रोश्टाग्लांडीन जो हो produce होता है साथ औ साथ जो GI जो track होता है और उसका उसका mycosa जो है उसका protraction करवाता है जो कॉक्स इंजैम ज हो जाते है हैं और उनकी activity को block कर देता है कि जिससे क्या होगा कि बले arachidonic यहाँ पे present है पर यह cox engem नहीं होगा तो आगे जाके यह prostaglandin का synthesis नहीं होगा जिससे यह medication क्या करती है prostaglandin के synthesis को inhibit कर देती है कि जिससे prostaglandin नहीं होगा तो आगे जाके यह उसके कोई भी effect आपको नहीं मिलेगी जो दर्द हो रहा था वो कम हो जाएगा सुजन थी वो कम हो जाएगी और जो fever मतलब कि आपको जो बुखार आ जाता है वो भी कम हो जाता है तो इस तरह से यह medication अपना काम कर दी है तो उसके working के बारे में हम समझे तो यह medication work करती है as a analyzing मतलब कि pain killer के तौर पर यह काम करता है फिर anti-piratic मतलब कि बुखार को कम करता है fever को कम करता है और anti-inflammatory मतलब कि यह medication जो हमारी body के अंदर जो सूजन हो जाती है उसको कम करती है तो आप समझते हैं उसके daily dose के बारे में तो यह medication दो बार patient यह लेता है 20 mg जितना पहले दो दिन के लिए मतलब कि इस तरह से आप अच्छे से समझे कि समझे कि day 1 है आपका तो day 1 को आप जो है वो total यह medications के जो है वो दो टाबलेट खाते हैं 20 mg जो है वो आप दिन में दो बार लेते हैं के और वो भी at least 12 अवर के time interval पे के 12 गंटे के time interval पे यह medication जो है वो patient दो बार लेता है day 1 को उसी तरह से day 2 को भी आप उसका same dose जो रेपीट करते हैं बड़ तिसरे दिन से सिर्फ दिन में एक ही बार यह medication खानी है 20 mg ओडी महले कि पहले 2 दिन आप 40 mg जितना per day ले सकते हैं और उसके बाद 20 mg जितना per day महलब कि simply यह जो uncoated tablets आते हैं जो dispersible tablets आते हैं जो जल्दी से गुल जाते हैं पानी के अंदर और उसकी fast action देते हैं तो सरवात के 2 दिन आप यह tablet जो वो इस तरह से लेते हैं कि 20 mg को जो वो दिन में 2 बार लेते हैं day 1 को फिर day 2 को भी आप 20 mg जो वो दिन में 2 बार BD की तोर पे लेते हैं और तिसरे दिन से आप 20 mg once a day से लेके because यह medications लंबे समय तक लेने से उसके higher dose में लेने से कुछ side effects हो सकती है तो यह condition उसके dose के अंदर आपको ध्यान रखनी है तो यहाँ पर उसके label भी आप देख लो कि uncoated tablet रहते हैं डिस्पर्जिब लहते हैं जो इसका एक popular brand name है वो है डोलो next करके कि जिसके manufacture आप यहाँ पर देखते हो कि Pfizer जो उसके manufacture है और यहाँ पर लिखा है कि उसका जो storage condition यह कि store करनी है आपको उसको और dry place के आपको अच्छे से उसको store करके रखना है और temperature 40 degree से उपर जो नहीं जाना चाहिए और 20 mg जितने medications रहती है एक tablet के अंदर और साथ ही यहाँ पर लिखा है कि Disperse the tablet in boiled and cool water कि आप यह tablet को पानी के अंदर डाल सकते हैं और उसके बाद जो पानी होता है उसको तुरंत ही आपको लेना होता है तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता कि यह DT tablet किस तरह से यूज़ करनी है DT मनलब कि Disperseable tablet कि जब भी आप यह tablet को लेते हैं तो साथ में समझे कि आपके पास यह पानी बरा हुआ ग्लास है तो यह ग्लास के अंदर आप यह tablet को जो डालते हैं और थोड़ी देनों मिनिट में यह tablet जो अच्छे से जो गुल जाती है और वो जो पानी तयार होता है वो पानी जो आपको पीना होता है तो आप जो थंडा पानी भी ले सकते हैं या फिर थोड़ा सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं जिसके अंदर यह tablet डालने से जल्दी से वो वहाँ पे जो वो गुल जाती हैं डिजॉल हो जाती हैं जो पानी तयार होता है वो आप जो है वो ले सकते हैं दूसरा एक marketed formulation आप देखे तो mankind pharma भी उसको बनाती है और उन्होंने इसका brand नेम दिया है डोलो फॉर्स डीटी करके उसका नाम दिया है डीटी मनलब कि dispersible tablet तो ये भी dispersible tablet के form में अवेलेबल है कुछ mouth dissoling tablet भी अवेलेबल रहते हैं MDT कि जो आपके oral cavity में ही आप रखते हैं और वहाँ पे वो आपके mouth में ही गुल जाती है तो इस तरह सी ये tablet के अलग-अलग versions है तो अ उसमें भी आप ये medication को खा सकते हैं फिर दूसरी medical conditions के जिसको हम कहते हैं rheumatoid arthritis जो गठिया रोग कहा जाता है तो उसमें भी आप ये medication को ले सकते हैं विकाज आप गठिया रोग के अंदर देखो तो एक तो वहाँ पे pain होता है patient को काफी साथ उसाथ वहाँ पे जो वो swelling होती है मलब कि सूजन हो जाती है तो वो condition भी ये medication treat करती है और तिसरा कई बार patient को जो fever भी आता है उसके करण तो ये तीनों condition को treat करने के लिए आप rheumatoid arthritis में भी उसको खा सकते हैं same osteoarthritis के condition ankylosing spondylitis के condition फिर जो short term pain होते हैं हमारी body के अंदर उसमें भी आप खा सकते हैं menstrual cramps के दोरान dental pain के अगर आपको दात में दर्द हो रहा है तो उसमें भी ये medication खा सकते हैं और जो जोडों का दर्द होता है joint pain उसमें भी ये medication जो काफी useful साबित होती है दूसरे कुछ उसके use देखे तो एक popular pain killer के तौर पे ये काम करता है दर्द निवारक के तौर पे काम करता है बहुत सारा एलग-एलग pain जैसे कि आपके समझों कि दार्द के दर्द हो रहा है आपके दात में दर्द हो रहा है body मलब की बदन दर्द कर रहा है फिर आपके muscles के अंदर भी दर्द हो र जो तुटने की जो हम बात करते हैं तो अगर हड़ी आपकी तुटी हुई हो और उसके करन आपको दर्ध हो रहा है वहाँ पी सूजन हो रही है काफी पें हो रहा है तो उस वक्त भी ये मेडिकेशन खा सकते हैं या फिर जो मसल्स क्रेम हो जाते हैं उसमें भी पेसंट ये को खा सकते हैं, side effects के हम बात करें तो पहले हम discuss करने के कुछ उसके common side effect के जो कुछ normal side effect होती है, जैसे कि ये medication लेने के बाद कुछ लोगों को vomiting जैसा फिल होता है, हम लगिए, उल्टी हो जाती है, पेट में दर्द होता है, फिर जी में चलता है, इन डाइजेसन जैसा वो फिल करते हैं कि जो अच्छे से स्टमक में खाना डाइजेसन अच्छे से ना हुआ हो वैसा फिल करना दस्त हो जाते हैं कुछ लोगों को सीने में जलन जैसे कंडिशन होते हैं कि जिसको हार्ट बन कहते हैं और कुछ लोगों को loss of appetite में लबकि अपना पसंदी तक आना सामने होने के बावजुद भी उनको बूख नहीं लगती तो ये कुछ minor side effects जो हम कही सकते हैं वो develop होती है pyroxic and tablet के करण अब बात करते हैं उसके serious side effect की serious side effect कैसे के अगर आप ये medications बहुत ही लंबे समय तक खाते हैं या फिर दूसरी condition के अगर आप उसको high dose में खाते हैं तो ऐसे condition में कुछ side effects develop होते हैं कि high dose है plus long time तक ये medication आप use करते हैं तो ऐसे side effect जैसे कि आपके heartbeats irregular हो सकते कि इस तरह से जब आप आपका ECG निकालोगे तो heartbeats का जो ECG वो abnormal आ सकता है heart attack जैसे कुछ serious side effects होते हैं blood pressure जो है आपका ये काफी बड़ा सकता है high blood pressure के complications देखे जा सकते हैं swelling में लबके body के अंदर edema में लबके sujan आ सकती है कि जैसे हमने देखा कि ये anti-inflammatory medication है बट जब उसका proper dose होता है तब तक ही ये medication anti-inflammatory के तोर पे काम करेगी बट जब अब उसको dose के बज़ाए high dose में use करते हैं तो ये कुछ complications आपको देखने को मिलती है जैसे की chest pain भी हो सकता है कि जिसको हम angina कहते हैं gastrointestinal bleeding हो सकती है उसके अलावा gastric ulcer करवा सकते हैं ये medication और liver damage मनलब कि आपके pain में ulcer हो सकता है फिर जो हमारा पाचन तंत्र है तो वो track के अंदर bleeding मनलब कि खून आ सकता है आपको GI track के अंदर liver आपका damage हो सकता है ये है उसकी कुछ serious side effect तो अगर आप कोई भी ऐसे side effect notice करते हैं अपने अंदर तो तुरंत ये medication लेना बन कर देनी चाहिए contraindications देखे तो किन लोगों को ये medications नहीं खानी तो अगर आपको allergy है non-stertidal anti-implanted drugs की icemic heart disease के आप patient है peripheral artery disease या फिर cardiovascular disease मनलब कि जो blood related heart related और जो blood vessels जो होती है हमारी उनके related आपकी बिमारी है जैसे कि आपको ऐसी condition है कि आपके जो arteries होती है उसमें समझे के fat deposit हुआ है या फिर peptic ulcer के condition है liver या फिर kidney आपके खराब है फिर बच्चों में उसको use ना करे और pregnancy के दौरन भी ये medication को use ना करे बिकाज उससे कुछ serious complications हो सकते हैं अब उसके कुछ हम drug drug interactions देखे तो pyroxycham का combination कभी भी ibuprofen के साथ ना करे तो ये दोनों के जो combination कि अगर आप ये दोनों combination में use करते हैं तभी भी उसको combination में ना करें उससे तरह से naproxen के साथ combination ना करें aspirin के साथ उसका combination ना बनाएं duloxetine है metoprololol है, atenolol, lisinopril, warfarin, salicoxy, prednisone, maloxicamene, sertalin तो ये जो medication यहाँ पे listed है, इनके साथ इसकी drug drug interactions होती है तो कभी भी pyroxygan का combination ये medications के साथ आपको जह वो नहीं करना है तो ये खास आप ध्यान रखें तो SAC के दवायों के बारे में उनके basic use, उनके dose के बारे में side effects, warning and contradigations को एक साल तक affordable price में सीखे सरल बास हमें farmer rocks के आप उपर तो एंडूइड उज़र एंडूड आप डाउनलोड करें iPhone user app store से या फिर 90163122020 पे आपि में whatsapp कर सकते हैं एंडूइड उज़र एंडूड आप डाउनलोड करें iPhone user app store से लिंक आपको description box में मिल जाएगी या फिर ये number पे आप हमें call या whatsapp कर सकते हैं good luck and all the best